hello friends, गर्मियों में कुछ ठंडा ठंडा सा पीने को मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। और वो भी अगर इजी तरीके से बना हो फिर तो क्या बात है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं साबूदाना से बनने वाला ये मज़ेदार सा, एकदम ठंडा ठंडा सा refreshing सा ड्रिंक, जिसे पीने के बाद आपका दिल, दिमाग और मन एकदम खुश हो जाएगा और जिसे भी आप पिलाएँगे वो भी आपकी तारीफ़ किए थकेगा नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस recipe के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे शेयर भी करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
hello friends, मैं हूं आरती और आप देख रहे हैं मेरा चैनल artilalkiduniya। तो चलिए फ्रेंड्स, recipe बनाना हम स्टार्ट करते हैं।
तो इसके लिए सबसे पहले हम दूध लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो ग्लास दूध लिया है और नाप से अगर देखिए तो ये मेरा हाफ लीटर के करीब है और यहाँ पर मैंने गैस के फ्लेम को ऑन नहीं किया है और अभी मैंने दूध को कढ़ाई में डाला है और उसी के साथ हम यहाँ पर इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। तो ये मेरा दो टेबल स्पून के करीब मिल्क पाउडर है और इसे हमें अच्छे से दूध में मिक्स कर लेना है और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तभी हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये मेरा मिक्स हो चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देते हैं और अब हमें इसे धीरे-धीरे चलाते हुए मिक्स करना है और हमें इसे हल्का सा थिक करना है। तो बहुत ज़्यादा हमें इसे थिक नहीं करना है। तो ये देखिए दूध में एक बॉयल आ चुका है। तो ऐसे ही हमें चारों तरफ से छुड़ाते हुए इसे पाँच मिनट के लिए और पकाना है और पाँच मिनट में ही ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बन जाएगा। तो फ्लेवर के लिए इसमें हम कुछ और चीज़ें भी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने फ्लेवर के लिए सबसे पहले तो चीनी ऐड किया है और चीनी को आप कम या ज़्यादा भी कर सकती हैं, जैसा भी आपको मीठा पसंद हो। तो ये मैंने एक कप चीनी डाला है इसमें। और अब हम इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ग्रेट किया हुआ कोकोनट डाला है और उसी के साथ मैंने यहाँ पर चॉप किया हुआ काजू डाला है। तो चाहे तो आप इन दोनों को पेस्ट बना के भी डाल सकती हैं, तो लेकिन हल्का सा अगर बाइट्स रहे तो बहुत ही अच्छा लगता है पीने में। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसे चॉप करके और ग्रेट करके ही डाला है। तो अब ये अच्छे से सब मिक्स हो चुका है। तो यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को अब ऑफ कर देंगे और दूध को अब हम साइड में रख देंगे जिससे ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए। और यहाँ पर मैंने अब चिया सीड लिया है, जिसे सब्जा भी कहते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो टीस्पून के करीब चिया सीड लिया है और उसमें मैंने दो कटोरी के करीब पानी डाला है। तो इसे अब हमें भिगा कर रख देना है साइड में, जिससे कि ये दस से पंद्रह मिनट में अच्छे से फूल जाएगी और बहुत ही अच्छे तरीके से ये टेस्ट देती है खाने और पीने में। तो चलिए इसे साइड में रख देते हैं।
और इधर मैंने ये साबुदाना लिया है तो ये मैंने एक घंटे पहले भिगा दिया था। ये एक कप के करीब साबुदाना है। आप चाहें तो अगर ना भिगाना चाहें तो ये कच्चे साबुदाना से भी आराम से बन जाता है, पर मैंने इसे भिगा के बनाया है, जिससे टाइम की बचत होगी। तो ये देखिए मैंने एक पैन को गैस पर चढ़ा दिया है और उसमें एक ग्लास के करीब हम पानी डाल देंगे और अब हम इसमें अपना भिगा हुआ साबुदाना डाल देंगे। तो ऐसे ही हमें इसमें कच्चे साबुदाना को डालकर भी बनाना है। तो यहाँ पर आराम से और फटाफट से ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसमें मैंने एक ड्रॉप के करीब फ़ूड कलर डाला है, ग्रीन फ़ूड कलर। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसे एक से दो बॉयल तक पका लेना है। ये आराम से ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और बहुत ही अच्छे तरीके से पक जाएगा। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से एक से दो बॉयल में ही एक आराम से पक गया और बिल्कुल भी टाइम भी नहीं लगा बनने में। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसे छान लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे छान लिया है और ठंडे पानी से एक से दो पानी से हम इसे धो लेंगे। तो अच्छे से इसे धोइएगा जिससे कि ये स्टिकी ना रहे। तो अब हम इसे साइड में रख देते हैं और इधर हमारा दूध भी नॉर्मल टेम्परेचर पर आ चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें बाकी की चीज़ों को भी ऐड कर देते हैं। तो ये देखिए मैंने कटे हुए अंगूर लिए हैं, ये एक कटोरी के करीब है। तो फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कोई भी इसमें ऐड कर सकती हैं, जो भी आपको पसंद हो। सीज़न में मिलने वाले कोई भी फ्रूट को इसमें ऐड करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी ही अनार के दाने इसमें डाले हैं और अब मैंने इसमें टेस्ट के लिए टूटी फ्रूटी डाला है, जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो थोड़ा सा मैंने रख दिया है, जिसे हम इसे गार्निश कर लेंगे। तो अब हम तीनों को मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए अब हम इसमें इसका हीरो इंग्रेडिएंट साबुदाना मिक्स कर देते हैं। और ठंडे पानी से धोने की वजह से ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो बहुत सारे लोग इसे सागो भी कहते हैं, तो आप इसे क्या कहते हैं प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। तो जो भी कहते हो ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाने में भी बहुत ही आसान होता है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स करके अब फ्रिज में दो घंटे के लिए रख देंगे, जिससे ये एकदम चिल्ड हो जाए। और इधर हमारा सब्जा सीड भी अच्छे से फूल चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसे सर्व करते हैं। दो घंटे बाद हमारा दूध अच्छे से चिल्ड हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने एक ग्लास लिया है और इसमें मैंने थोड़ा थोड़ा सब्जा सीड डाला है। तो आप इसे अपने हिसाब से किसी भी तरीके से सर्व कर सकते हैं, डायरेक्ट इसे सर्व करिए या फिर सब्जा सीड के साथ। तो दोनों ही तरीके से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए एकदम चिल्ड सा ठंडा ठंडा ये refreshing ड्रिंक हमने इस ग्लास में डाला है। तो ये डालते ही बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो आप भी इसे एक बार बना के जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान लगता है बनाने में और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। ये देखिए फ्रेंड, तो लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट में मिलने वाला कोई refreshing सा ड्रिंक।
तो ऐसे ही बनाइए आप भी घर में, आप भी इंजॉय कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। तो ये देखिए, मैंने थोड़ा सा सब्जा सीड इसमें फिर से ऐड किया था और अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है और अब हम इसे गार्निश कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले थोड़ा सा और ज़्यादा चिल्ड करने के लिए इसे ऊपर से आइस क्यूब्स डाले हैं और थोड़ा सा इस पे नट्स डालेंगे हम। यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट्स डाला है, जो भी आपको पसंद हो आप वो डालिए। फिर थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाला है और फिर ये देखिए तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी सा refreshing सा ये sabudana drink, जो बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में और यकीन मानिए पीने में भी बहुत टेस्टी है। तो अगर आपको ये मेरी recipe अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे शेयर करिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना ज़्यादा टेस्टी है और एकदम जब भी इसे मुंह में डालेंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा बाइट्स के साथ ये आपको खाने और पीने में मज़ा देगी। तो बस तैयार है हमारा refreshing सा ड्रिंक। चलिए आप भी बनाइए और आप भी इंजॉय कीजिए। तो ऐसी ही डिलीशियस और टेस्टी recipe के साथ अगली वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।